तो आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल अकाउंट्स हवेली पर बेटा जी जैसे की आप लोगों को पता ही है अब हमारे बैच सरीज रेगुलर चल चुकी है जिसमें हम 12 क्लासेज के कम्पलीट कॉर्स आपको प्रोवाइड करा रहे हैं बिजनिस टडीज का पहला चैप्टर सिग्निफिकेंस ओफ मैनिजमेंट हम खतम कर चुके हैं मैं आई बटन में लिंक दे दूँगा अगर आपने भी तक नहीं देखा आया तो वहाँ पर जाकर देख सकते हैं डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल जाएगा आप वहाँ पर किलिक करके भी उस बैच को देख सकते हैं और अपना पहला चैप्टर बिजनिस टडीज का खतम कर सकते हैं साथ यह हमारी बेटा जी फोर्थ क्लास है फंडमेंटल हो पार्टनर सिफ्ट के चैप्टर फर्स्ट की उमीद करूँगा आपने वो तीन क्लास पहले देख ली होंगी अगर नहीं देखी हैं तो इस वीडियो को यहीं स्टोप कीजिए और पहले वो तीन क्लास देखकर में हम आपको सारी क्लास फ्री में अविलेवल कराएंगे इतना ही नहीं इंपोर्टेंट कोशन्स और कॉंसेट की डिलिवरी आपको यहां मिलने वाली है तो चलिए सुरू करते हैं तो बेटा जी जैसे आपने थमनेल पर देखी लिया होगा कि आज की इस वीडियो में हम आ आपको सारी बातें बेसिक से बेसिक बातें समझ में आएं और हम अपने क्लासे में बेसिकली फोकस कर रहे हैं उन बिगनर्स पे हम यह मान के चलते हैं बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जिनें बहुत कम आता होगा तो हम उनको दिमार्ग में रखके भी अपनी अप्रोच और strategy set करें तो एक बेकार से बेकार बालक या ये कहलें बेकार बच्चा कोई नहीं होता बेटा जी वो बच्चा जिसको अभी तक अच्छे से classes नहीं मिली है या जो अच्छे से नहीं पड़ पाया है उसके लिए भी ये classes रहने वाली है और advanced level के लोगों के लिए तो ये classes साथ में ही है हमारा रिजल्ट आपको screen पर 4 दिखाई दे ही जाता होगा आप बहां से जाकर हमारा रिजल्ट भी देख सकते हैं कि हमारा रिजल्ट offline में बहुत अच्छा है जवरजस्त है इसी वज़य से हमने सोचा कि अब YouTube पे भी हम करते हैं और धमाल मचाते हैं तो चलिए अब हम बात कर लेते एं अपना इंट्रस on capital का topic इससे last class में बेटा-जी हमने क्या करा आथा ? इससे last class में हम आपको profit and loss appropriation account के बारे में बता रहे थे लुटे हमने इंट्रस का एक format बताया था जिसमें credit side में बेटा जी profit को transfer करते हैं जो profit and loss से net profit आता है उसके बाद हम interest on drawing को transfer करते हैं credit side में फिर debit side में बेटा जी हम interest on capital लिखते हैं फिर partner salary लिखते हैं फिर partner commission लिखते हैं अगर कोई reserve में पैसा डाल रहे हैं वो लिखते हैं और लास्ट में divisible profit निकालते हैं और वो divisible profit partners में बेटा जी distribute कर देते हैं इतना हम आपको बताकर बताकर आ चुके थे तो चलिए बेटा जी देखिए यहाँ पर हम आपसे बात करेंगे सबसे पहला एक नंबर में पूछ लेता है कि बताओ क्या journal entry बनेगी profit को transfer करने की और वो कौन सा profit होगा तो पहले बेटा जी मैं journal entry लिख देता हूँ तो journal entry बनती है हमारी बेटा जी profit and loss account debit to profit and loss appropriation account क्योंकि हम profit and loss appropriation के credit side में अपने net profit को transfer करते हैं तो हमारी entry बेटा जी यहां बनती है P&L account debit to profit and loss appropriation account being profit transferred जिसको आप सभी जानते हैं हम narration बोलते हैं अगर journal entry आप ऐसे भूल जाते हैं कि हमें यह याद नहीं रहता किसको debit में लिखेंगे किसको credit में तो आप बेटा जी एक simple sentence याद रखेंगे कि हमें केवल याद रखना है जैसे मैंने आपसे बोला था कि profit को हम credit side transfer करेंगे इस last video में मैंने आपको क्या बताया था मैंने आपसे बोला था कि सारे profit P&L एक्रोपेशन के credit side में transfer किये जाएंगे जैसे मैंने यह जर्नल एंट्री से पहले यह account बना के दिखाया हुआ है बेटा तो यहाँ पर हम कहां transfer कर रहे हैं credit side में हम transfer कर रहे हैं profit and loss approbation के credit side में profit लिखे जाते हैं तो बेटा जी आप बस इतना याद रखेंगे कि जिस side लिखने की बात करता है ना मेरे बच्चा वो account journal entry में उसी side दिखाई देगा means मैं जब भी यह बोलूँगा कि बेटा इसको P&L approbation के credit में लिखेंगे तो आप तुरंत वहीं पर पकड़ लेंगे इस बात को कि बेट मींज जब journal entry बनेगी तो P&L approbation credit side में लिखा जाएगा आप इसी बात को और आगे जाके hint भी कर सकते हो सर मालो आपने ये भी बताया था कि interest on drawing P&L approbation के वो भी credit side लिखा जाता है तो बेटा जी जब उसकी journal entry बनेगी तो उसमें भी P&L approbation account आपको credit side में ही नजर आएगा वो आप आगे देखने को आपको मिल जाएगा तो P&L account debit to profit and loss approbation account और अगर यहाँ पर drawing होता तो entry बन जाती drawings account debit to profit and loss approbation account वो बात हम आगे आपसे करेंगे हलाकि इतना आपको पता होना चीए प्लेगिन फिर भी अगर आप इतना भी याद नहीं कर पा रहे हैं तो आप इस तरीके से बेटा जी इसको समझ सकते हैं कि जिस account में हमने जिस side posting की होती है अगर हम journal entry बना रहे हैं तो वो account journal entry में उस side नजर आता है अगर हम credit में लिख रह लेना account में credit में है यह debit में है journal entry आपको easily फिर याद हो जाएंगी मेरे बेटा चलिए जी आगे बात करते हैं तर अब हम अपने दूसरे step की जो हमारा आज का important step था that is interest on capital सर ड्रोइंग्स नहीं करा रहें बेटा जी ड्रोइंग्स हम इसके बाद कराएंगे आज हम आपसे बात करने वाले हैं interest on capital की तो बेटा capital contribution partners करते हैं यानि की partners firm को capital देते हैं लाकर और firm उसके बदले में partner को payment करती है interest की और यहीं से यह topic आता है interest on capital तो अगर मैं आपसे पहल इंट्रस on capital कहां लिखा जाएगा profit and loss account में तो आप बोलोगे नहीं सर यह कहां लिखा जाता है बेटा जी यह लिखा जाता है profit and loss appropriation account में तो अगर मैं पूछ लेता है mcq में interest on capital कहां लिखा जाएगा तो आपका जवाब होगा यह अप्रोप्रोप्रेशन अकाउंट में लि ले हैं वीडियो को पूरी देखिएगा skip मत करिएगा क्योंकि फिर आपको समझ में नहीं आएगा तो जो बोल रहे हैं उन बातों को बेटा जी धंक से समझने की आपको जरूरत है तो interest on capital का जब बेटा जी हम topic पढ़ेंगे interest on capital का बेटा जी जब हम topic पढ़ेंगे मेरे लेते हैं केवल एंड केवल बेटा जी opening capital is given question में हमें केवल एंड केवल opening capital ही दे रखी है तो किस तरीके से interest on capital निका लेंगे अगर question में opening capital तो दे रखी है साथ में कोई partner बाद में additional capital भी लेके आता है यानि कि पहले से तो कुछ पैसा लगा रखा है उसने और कोई पैसा भी इंट्रोड्यूस कर दिया यह officer ऐसे माल लेते हैं कि opening capital तो पहले से लगा रखा है साथ में कुछ हिस्सा partners ने drawing कर लिया जिसको अपन लोगों ने नाम दे दिया drawings of capital का तो अभी हम इसको तीन parts में divide करके पढ़ने वाले हैं कि केवल opening capital दे रखी है या opening capital के साथ additional capital दे रखी है या opening capital के साथ drawing of capital दे रखा है वैसे आप इसकी एक category और बना सकते हैं वो category क्या होगी सर हमने ना पहले ही आपने जिस तरीके से लिखा हमने तुरंत ही उसको सोच लिया था कि अब आप बोलोगे कि opening capital भी दे रखी होगी और माल लेते हैं additional capital भी दे रखी होगी और माल लेते ह है drawings of capital भी दे रखी होगी अगर सर यह सारी बाते दे रखी होगी तो हम क्या करेंगे या कैसे करेंगे तो माल लेते हैं बेटा जी केवल यही 3-4 cases होते हैं जो आपको समझ के चलने हैं और फिर यह आपका topic अच्छे से cover हो जाएगा तो बेटा जी सबसे पहले हम अपना पहल केस हमने माना है only opening capital is given या तो हमें opening capital ही दे रखी है या ऐसे समझ लो हमने इसी साल बिजनिस स्टार्ट किया है या तो बिजनिस इसी साल स्टार्ट हुआ है या फिर पहले से चला आ रहा है तो हमें opening capital दे रखी है तो कैसे करेंगे मैं जल्दी से question लिख देता हूं सिरह हम उ करेंगे interest on capital तो चलिए बेटा जी शुरुवात कर लेते हैं तो हम अपने answer की सुरुवात करेंगे क्या लिखते हैं सर calculation of interest on capital सर किस तरीके से calculate करेंगे बेटा जी interest on capital निकालने का formula होगा जितनी भी amount partners की है यानि कि amount of capital जितनी भी capital partners ने introduce करी है वो multiply करेंगे बेटा जी rate divided by 100 into time divided by 12 इस formula को use करके हम partners की interest on capital निकालेंगे तो एक एक बात ढूंदते हैं यहां से पहला required क्या है हमारे लिए amount of capital तो पहली requirement है बेटा जी हमारी amount of capital तो देखिए amount of capital कितनी दे रखी है सर A की और B की दो लोगों की दे रखी है तो दोनों की देखकर बताए कितनी कितनी capital थी सर capital भी हमारी A की 3,00,00,00 और B की 2,00,00 तो बेटा जी इसकी capital 3,00,00 की है और इसकी capital 2,00,00 की है यानि कि formula में यहां पर amount of capital में A के लिए हम रखेंगे 3,00,00, B के लिए रखेंगे 2,00,00 इसी तरीके से हमें rate की requirement है तो सर rate दोनों का दे रखा है 10% per annum यानि कि rate 10% का होगा तीसरा हमें time ढूनना है तो time की requirement में बेटा जी अपरेल से लेके मार्स तक की detail दे रखी है that means पूरे 12 महीने के drawings की calculation interest on capital की calculation sorry drawings की नहीं बेटा जी interest on capital की calculation हमें यहां पर करनी है चलिए जी रखते हैं formula में details और निकालते हैं interest on capital पहले एका तो इसकी capital थी बेटा जी 3,00,00, rate था 10,00,00 into time 12 में से पूरे 12 महीने का क्योंकि पूरे साल यह amount invest रही है तो answer कितने का होगा 30,000 इसका interest on capital आ जाएगा इसी तरीके से बेटा जी interest on capital निकालेंगे B का तो B की capital कितनी थी बच्चो 2,00,00 का 10% और multiply 12 by 12 तो इसका interest on capital आ जाएगा 20,000 तो इस तरीके से हम mark कर देंगे कि total interest on capital जो firm को देना पड़ेगा that is rupees 50,000 पचास हजार रुपे का total interest on capital firm को देना पड़ेगा सर आप बता रहे थे पहले step में हम profit transfer करते हैं और आपने उस profit transfer करने की journal entry बताई थी एक बाद फिर से revise करवा देता हूं बेटा जी भूल चुके होगे पी एंडल अकाउंट है भी to profit and loss appropriation account कमेंट करके मुझे बताओ यहां कौन सी amount लिखते हैं हमने last class में यह आप से discuss किया था कौन सी amount होगी जो हम यहां transfer करेंगे कौन सी amount सबसे पहले step में profit and loss appropriation में लिखी जाती है वो amount हमें जल्दी से comment करके बताएं comment fast जल्दी से comment करके बताएं बेटा जी आपका participation बहुत जरूरी है पिछली class इसलिए देखनी भी जरूरी है क्योंकि मैं बीच-बीच में आपसे पूस्ता रहूंगा और यह चेक करता रहूंगा क्या आपको पिछली class याद है या नहीं है चलिए जी सर step फर्स तो फिक्स है, step second ये change हो सकता है वो सकता है question के इसाब से हम step second में interest on capital निकाल रहे हैं हो सकता है interest on drawing निकाल रहे हैं अब ही हम interest on capital सीख रहे हैं तो हमने मान लिए step second क्या है हमारा interest on capital का है तो sir interest on capital की क्या journal entry बनेंगी आप हमें ये बता दे बिटाजी interest on capital की दो journal entry बनती है और ये बात आपके लिए important है और इसको बहुत डंग से सुनकर चलेंगे तर interest on capital की दो journal entry बनती है एक हम बात करते हैं प्रोम दाफ फर्म्स point of view ठीक फर्म्स point of view पिटाजी एक बार हम फर्म के point of view से बात करते हैं यानि कि साधारन सब्दों में आपको बोलू तो profit and loss appropriation account के हिसाब से मैं बात कर रहा हूँ दूसरी तरफ क्योंकि जब हम profit में से वह हिस्सा निकालेंगे प्यंडल appropriation account में लिखने का मतलब प्रोफिट का वह हिस्सा जो हमने निकालकर रखा है interest on capital के लिए तो क्यों निकालकर रखा है क्योंकि वो हिस्सा partners को दिया जाएगा तो इसलिए दूसरा point of view बनता है बेटा दूसरा point of view बनता है from partners point of view from partners point of view की partners के point of view से क्या फरत पड़ेगा partners के point of view का मतलब इसको आप ऐसे याद रखोगे partner capital account की तरफ से चीडरिकल हमें दो तरफ से सोचना है एक बार हमें इंटरस ऑन Capital की जर्नल में डूसरा पना कर आंगे हमें कैसे बता चलेगा कोंचीgoing बनानी है और किस तरफ वाली बनानी है तो वह बात बेटा जी हम आपसे धीरे-धीरे करेंगे सब बता के चलेंगे तो सर आप हमें बता दीजिए पीएंडल एप्रोपेशन वाली एंट्री क्या बनती है तो बेटा खुद से याद करो मैंने क्या बताया था इंट्रेस्ट ओन केबिटल क्या होता है एक्सपैंसे किसके हिसाब से सोचना है बेटा जी पीएंडल एप्रोपेशन के हिसाब से और पीएंडल एप्रोपेशन ने क्या माना था इंट्रेस्ट ओन केबिटल को एक्सपैंसेज और रूल ने क्या था था सारे के सारे एक्सपैं पूनगा पीएडला प्रोपेशन में क्रेडिट साइड लिखेंगे तो जनल एंटरी में अप्रोपेशन का नाम स्पीछ नाम सॉप्रेच आएगा I am कि सवाल सुष इसका मतलब बनाएंगे तो उसमें अप्रोफित एन लो एप्रोपेशन अकाउंट का नाम डेविट साइड आएगा तो सर अगर पी एप्रोपेशन का नाम डेविट साइड आ गया तो हम एंट्री किसके लिए बना रहे हैं इंट्रेस्टोन दूसरी जगा खाली बची वहाँ पर मतलर प्रोपेशन अकाउंट में नाके लिखा देंगे अगर यह कहेगा इंटरसमन कैपिटल की जनरल एंटरी बनाके दिखाओ तो एक जनरल एंटरी तो यह वाली बनेगी और दूसरी जनरल एंटरी जिसकी हम बात करेंगे बेटा किसके point of view से? पार्टनर्स के point of view से क्या एंटरी बनेगी बेटा जी? अब इसकी बात कर लेते हैं तो partner की तरह से सोचेंगे तो जल्दी से सोच के बता हो firm ने ये पैसा profit में से निकाल के रखा है और उन्होंने उसको अपना खर्चा माना है सर अगर firm ने अपना खर्चा माना है तो बेटा जी आप इस तरीके से समझोगे कि partnership interest on capital received होगा क्या होगा बेटा जी partners को interest on capital received होगा और इस से उनकी बेटा जी capital क्या होगी बढ़ जाए ही सर firm को ने capital लगाके दिये और उस capital के ऊपर firm ने interest दिया ऐसे समझ लो ना आपने बैंक में पैसा जमा किया बैंक में आपने एक लाग रुपे जमा किये तो एक लाग रुपे जो आपके बैंक में रखे हुए हैं उस एक लाग रुपे पर मानलो बैंक ने आपको 10,000 रुपे का ब्यास दे दिया इंट्रेस दे दिया तो बताना आपक capital लगा रखी थी वो और उस capital में क्या प्लस हो जाएगा interest on capital क्योंकि ये भी आपको मिला है तो आप ऐसे समझेंगे partners को जब भी कुछ मिलेगा partner जब भी कुछ receive करेंगे तो उससे उनकी capital बढ़ जाएगी तो हम sir capital में उस प्लस करेंगे इस बात को आगे बनाओ 11 class वैसे थोड़ी वहता आपको याद होगी वांस्टर ने बताया होगा जी to capital का balance कैसा होता है credit तो अगर हम capital को plus करने की बात करेंगे यह minus करने की बात करेंगे तो इसको debit और credit के form में कैसे हम कैसे सोचते हैं सर अगर हमें capital में कुछ plus करना है that means उसको हमें credit करना debit ने बेटा जी कहां चला गया वह वाला feature आजा जल्दी से बेटा तो हमें क्या करना है credit और बेटा जी अगर हमें minus करना है तो हम क्या लिखेंगे debit याद है counting question मे भी थोड़ा सा बताया गया होगा कि assets बढ़ती है debit side लिखते हैं मतलब plus करते हैं assets घटती है तो फिर हम accounts में credit side ले आते हैं यानि कि minus करते हैं इसी तरीके से अगर हमारी liability या capital बढ़ेने जब भी वो बात बोलेगा capital increase हो गई आप उठाकर credit में लिख दोगे जब भी वो बोल है कि आपको जब भी capital बढ़ेगी तो आप capital account में credit side उसको मेरे बेटा जी लिख कर चलेंगे हां जी बेटा जी तो चलिए तो सर्क्या entry बनेगी बेटा इसी तरीके से अभी प्येंडल एप्रोपेशन की बात की थी हमने अब capital account के हिसाफ से journal entry हम सोच रहे हैं तो सर्रूल इस अगर प्येंडल एप्रोपेशन की जर्नल एंट्री बना रहे थे तो हम बोल रहे थे अगर हम बोलेंगे कि प्येंडल एप्रोपेशन में credit side लिखेंगे इसका मतला जर्नल एंट्री में एप्रोपेशन credit side आएगा और अगर हम बोलेंगे कि प्येंडल एप्रोपेशन में debit side में आएगा और जब भी आप से बोला जाए capital account में debit करना है इसका मुला journal entry में वो debit side आएगा 11 class में इसलिए teacher आपको बताते हैं ना कि inverse कर देते हैं तो आप उसका फायदा इस तरीके से उठा सकते हैं इसका मतला अभी हम क्या बोल रहे थे कि interest on capital बेटा जी partners को क्या होता है receive receive का मतलब उससे capital बढ़ जाती है और capital अगर जब भी बढ़ती है यानि capital में कुछ plus होता है तो हम उसको कहा लिखते हैं सर हम capital account में credit side लिखते हैं और अगर हम account से journal entry का सोचते हैं तो हम सिंपल सा बोल सकते हैं account में credit side और journal entry में भी हम उसको credit side ही लिखेंगे यानि कि इस तरीके से हम लिख देते हैं partners capital account इस तरीके से बेटा जी हम लिख देते हैं तो partners capital account और partners capital account को बटा ज़ी हम credit किसकी वज़ा से कर रहे हैं? उसका नाम लिख देते हैं. Interest on capital account debit to partners capital account इस तरीके से. इंट्रेस्ट और capital account debit to partners capital account और 50,000 इस तरीके से बेटा जी दो journal entry बनाते हैं लेकिन इस journal entry को आप सही तरीके से इस तरीके से लिखके दिखाओगे बेटा आपको ये entry हैसे बनानी है interest on capital account debit, clearly बताना है एक को कितना मिलेगा, on is capital account और इसी तरीके से बेटा जी आपको बताना है बीज कैपिटल अगूंट सर अगर मालने वो तीन पार्टनर होते तो फिर बेटा जी एकाउंट बी अकाउंट और सी अकाउंट हम इस तरीके से लिखते एक को कितना मिला था हमारा इंट्रेस्ट ऑन कैपिटल पीज बीज तो बेटा जी कुल मिला के इंट्रेस्ट ऑन क्या देखने का प्रियास करें क्लाक्ष अगर आप चाहते हैं कोई benefit आपको हो तो, तो कैसे बनाते हैं entry, sir interest on capital partnership firm को देना पड़ता है, और partnership firm अगर paid करेगी तो nominal account कहता है, खर्चे debit में लिखे जाएंगे, एप्रोबेशन account में, यहीं से journal entry सीख जाएंगे, अगर वो बोल रहा है, एप्रोबेशन में debit में लिखेंगे, तो उसको credit कर देंगे, two interest on capital account, आगे बढ़ाते हैं, आगे बढ़ा कर कहां आ जाते हैं बेटा जी हम, अब आ जाते हैं partner के जाब से, क्योंकि जब partnership firm ने वो पैसा interest on capital के नाम का profit से निकाल के रखा है, तो क्यों रखा है, क्योंकि उसकी payment partners को करनी है, तो जब वो पैसा partners को मिलेगा, तो partners बोलेंगे कि हमारी capital इससे और बढ़ जाएगी, जैसे हम bank में ब्याज में का पैसा हमें bank से मिलता है, तो वो हमारे principal amount में जुड़ जाता है, ऐसी firm की capital में उनका interest on capital प्लस हो जाएगा, तो partnership firm ने जब partners की capital ली थी तो उसको credit माना था, तो और credit कर देंगे वो, इसका मतलब 11th class में मैंने आपको hint दिया था, 11th में आपने कैसे सीखा था, कि जब भी हमारी capital बढ़ती है, यानि कि liability बढ़ती है, तो हम credit करते हैं, liability घटती है, तो debit करते हैं, इंट्रस on capital partners को मिला है, that means हम उसको credit करेंगे, credit करने का मतलब यहीं से सीख जाएंगे, यहीं से पकड़ लेंगे, कि general entry में interest on capital credit side आएगा, sorry partners capital account credit side आएगा, तो क्या लिखेंगे हम, two partners capital account, और सर इस तरीके से नहीं, यह तो समझाने के लिए था, दो partner है, तो दोनों का नाम लिख लिख के बताएंगे, two A's capital account, two B's capital account, और किसके लिए, हम A और B का capital account credit कर रहे हैं, यानि कि A का account 30,000 से बढ़ा किसके लिए, तो वो reason भी दे देंगे, interest on capital की वज़ा से, तो entry बन जाती है, interest on capital account debit to A's capital account and to B's capital account, उमीद है, आप ये बास समझ गए होगे, इस बात को थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं, और जल्दी से आप लिखेगा बेटा जी, यहाँ पर एक बात और आजाती है, type of capital account जर्नली, हमारे जो capital account होते हैं बेटा जी, इसके बारे में, मैं separate class में discussion करूँगा, लेकिन थोड़ा सा part जो इसका आया है, केवल उसी उसी की बात कर लेता हूँ, capital account दो तरीके के होते हैं, बेटा जी, एक fix capital account होता है, और एक बेटा जी हमारा fluctuating capital account, मैं sort में लिख रहा आप पूरा लिखेंगे fluctuating capital account होता है, दो capital account होते हैं, एक fix capital account, एक fluctuating capital account, सर, जब हम capital account वाली general entry बनाएंगे, तो हम ये बात भी ध्यान लखेंगे कि capital account हमारे fixed हैं, या capital account हमारे fluctuating है, इसका क्या आंतर पड़ेगा general entry पे, वो ही बात बता रहा हूँ, सर, अभी आपने बोला थ कि interest on capital की entry बनती है, interest on capital account debit to partners capital account, be careful बेटा जी, entry बनती है partners, capital account पो आप underline करके रखेंगे capital हो, जब capital account हमारे fluctuating होते हैं, तो हम entry बनाते हैं, interest on capital account debit to partners capital account, और जब capital account हमारे fixed होते हैं, तो बेटा जी हम entry बनाते हैं, interest on capital account debit to partners, दिफ्रेंस आएगा तू पाटनर्स कर्ण अकाउंट क्या एंट्री मना देते हैं बच्चों कर्रेंट अकाउंट अंडरलाइन करके रखेंगे कर अब इसका मतलग capital account fixed होंगे capital account journal entry में लिखेंगे fluctuating होंगे तो current account लिखेंगे sir अगर question silent हो और ये ना बताए कि account हमारे fixed है या fluctuating है तो बेटा silent होगा तो fluctuating ही माना जाएगा हमेशा और फिर partner capital account ही लिख जाए जल्दी से इसको cracks में convert कर लेते हैं ये जो journal entry हमने पढ़ी है अगर इनको हम जल्दी जल्दी समझे तो sir एप्रोप्रेशन के हिसाब से बेटा जी एप्रोप्रेशन के हिसाब से interest on capital की क्या journal entry बनेगी sir एप्रोप्रेशन के लिए खर्चा है खर्चाव एप्रोप्रेशन अपने अकाउंट में डेबिट में लिखता है इसका मतलब जर्णल एंट्री में भी एप्रोप्रेशन अकाउंट कहा नजर आएगा हमें डेबिट साइड नजर आएगा तो हमारी एंट्री बन जाएगी बेटा जी P&L appropriation account debit आप मेरे से पहले comment करके बता दिया करें क्योंकि आप यह चीज़ सीख चुके हैं interest on capital account जल्दी से दूसरी entry सर हमारी किसके हिसाब से बनेगी सर दूसरी entry हमारी बनेगी बिटा जी सर इसमें हम पहले यह चेक करेंगे कि capital हमारी fix है तो कुछ और जर्नल एंट्री बनेगी और capital अगर हमारी बेटा जी fluctuating है तो जर्नल एंट्री कुछ और बनेगी अगर capital हमारी fix है तो क्या entry बनती जी सर पहले आप हमें यह बताईए इसको किस सरीके से इनलाइज करेंगे पेटा capital interest on capital से बढ़ जाती है तो यानि credit करेंगे इसका मतलब जर्नल एंट्री में interest on capital credit side लिखा जाएगा debit में क्या लिखेंगे सर debit में लिखेंगे partners इधर ध्यान देंगे fix लिखा है तो पुरंत entry में क्या जाएगा current account एंट्री बन जाएगी partners current account debit to interest on capital account ठीके बेटा जी इधर क्या entry बनेगी time देख रहा है बेटा जी क्लास का कितनी बड़ी क्लास हो गई इधर entry बनेगी partners capital account debit इधर बेटा जी partners capital आ जाएगा उधर current आ जाएगा और हम क्या लिखेंगे to interest on capital account ठीक यह entry अब की बन जाएगी क्या यही entry बनेगी बेटा जी क्या यही entry बनेगी जल्दी से बताओ सर आपने तो कहा था कि इधर credit लिखा है तो capital account को credit side में लिखेंगे आपने तो लिखा नहीं तो बेटा जी अब लिख देता हूं मैं यही तो देख रहा था कि देखता हूं कितने बच्चे कमेंट करके बताते हैं जो एक्टिवली क्लास ले रहे हैं कि सर यह तो आपने गलत बता दिया गलत लिखा हुआ है तो अभी तक सर जितने बच्चे एक्टिवली देखेंगे वो कमेंट कर देंगे तो फिर उनको यहां से आंसर मिल जाएगा अरे जब आपने सर यह बोला थ अनदन अरण क्रेडिट साइड लिखेंगे टमी जरनल एंट्री में पांतनर अकॉटन डिट स्थी आना चιए तो इधर क्या आना चीए तो एक नहीं तो जिन बच्चों बनेगी interest on capital account debit to partners capital account ठीक तो हम यह देख रहे थे हम आपको मामू बना रहे थे और हम चेक कर रहे थे कितने बच्चे मामू बने तो जितने बच्चे मामू बने वह कमेंट कर दो जल्दी से यह मामू कि हम मामू बन गए मामू बन गए ठीक है जब भी मैं इस तरीके से आपको चेक करूँगा तो मैं यही बोलूँगा कितने बच्चे मामू बने कितने बच्चे मामू नहीं बने तो कितने बच्चे मामू बन गए वह कमेंट करके बता दो जितने मामू नहीं बने वह भी कमेंट कर दो कि नई सर हम नहीं बने थे हमने बात पकड़ ली थी अगर कोई तीसरी केटिगरी वाले भी हैं इसरी केटिगरी मतला कि सर हमारे दिमाग में तो आ गया था हमने वोला चलो क्या कमेंट करें तो अगर आप तीसरे वाले हैं तो वह भी कमेंट करके बता सकते है ठीक है बेटा जी कमेंट जरूर कीजेगा आपका participation रहेगा ना तो तभी तो मजाएगा तो चलिए अब जन्रल entry की बात हो गए अब कुछ examples और करते हैं और फिर आपसे फरदर आगे बात करेंगे देखिए जल्दी से next example धालि वेटा जी यह कोशन दे रखा है जल्दी से इसका स्क्रिन सोर्ट ले लीजिए लिए लिजीए और बताए कैसे करेंगे इस kooshan को हम व तो सुरुबात करते हैं इस коशन को आप कैसे कैसे सोल करेंगे बच्चो तो सबसे पहले आप क्या करेंगे वेटा जी कैसे सोल करेंगे इस कोशन को आप सर वही सेम पैटरन हम क्या करेंगे पहले केलकुलेट करेंगे interest on capital और सर कोशन की requirement भी चेक कर लेंगे कोशन में क्या बोल रहा है आपको journal entries बनानी है तो कोशन की requirement है journal entry बनाएंगे journal entry हम अभी आपको previously बताकर आएंगे जस्ट किस से पहले की journal entry कैसे बनती है तो सर जल्दी से पहले interest on capital निकाल लेंगे है क्योंकि profit तो हमें दे रखा है पहला स्टा प्रोफिट ट्रांसवर करने का होता वो प्रोफिट हमें गिवन है उसकी डारेक्ट बिल जाएंगे उसके बाद हम interest on capital निकालेंगे फिर हम journal entry कर लेंगे तो फेर पार्ट इस journal entry बनाना बाकि हमारा working note का पहठ है तो interest on capital सर एका interest on capital कितना आएगा सर सारी requirement जो होती है amount of capital amount into rate divided by 100 into time by 12 इसके साब से हम इंट्रेस्ट निकाल लेंगे इसका टोटल इंट्रेस्ट निकालेंगे कर लेंगे कोई ऐसी बड़ी यह बात नहीं थी सेम बातें आपको बता रखी है तो जल्दी जल्दी हो जाए क्लास का जादा टाइम ना हो जादा टाइम ना लगे क्लास में तो हमने बेटा जी इस वजह से यह आपको जल्दी से calculate करके दिखा दिया तो कितना आया सत्तर हजार रुपे का हमारा इंट्रेस्ट ओन capital निकल के आया मैंने आपको खोशन में इसमें भी थोड़ा सा एक confusion के लिए कुछ बाते लिकी दी जैसे मैंने लिगा था पार्टनर की capital यहां में कब दे रखी है 31-3-2-0-22 में ठीक तो अगर 31-3-2-0-22 में हमें capital दे रखी है तो कंफ्यूज क्यों होना 31-3-3 के बाद कौन सी तारीक आएगी 1-4-2-0-22 इसका मतलब हमने पिछले साल का closing balance दे आपको तो पिछले साल का closing balance इस साल का क्या बन जाएगा opening balance तो क्या confusion वाली बात है ज़रूरी थोड़ी है वो हर बार 1-4-2-0-22 लिखके दे तो हो सकता है 31-3-2- 2022 लिखके दे तो वो यह चीज़ भी चेक करेगा लेकिन यहां ध्यान रख लेना फिर से मामू बन जाओगे तो मामू कोश्चन बड़े important होते हैं paper में वो ऐसे ही घुमाएगा तो मामू कोश्चन से बचना है बेटा अगर यहां पर लिखा आ जाए अगर यहां पर लिखा आ जाता 31-3-2022 की जगा 2023 तो फिर यह इस साल की closing capital हो जाती है तो अगर कोश्चन में closing capital दे रखी है तो interest on capital कैसे निकालेंगे यह हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियो में इसमें हम बात नहीं करेंगे इसके बारे में जल्दी से हमारा interest on capital बेटा जी आया यह वाला जल्दी स मुझे बताओ कि क्या हमारी बनेंगी जनल एंट्री जनल एंट्री सर वही format वही ledger का नई जनल का जो format होता है जिसमें कितनी lining होती है 5lining होती है same format आप बनाएंगे एक बेटा जी हमारा क्या होता है date फिर हमारा क्या होता है amount credit आप इसी format को यूज करेंगे हाला कि पिछले दो बार से CBS से ये format आपको बना कर दे रहा है तो सर profit transfer करेंगे closing date में हम profit transfer कर देंगे तो सर 31 तारिक में हम profit transfer करेंगे बताओ profit कहां transfer होगा पेंडल एप्रोपेशन में debit side ये credit side सर credit side transfer होगा तो क्रेडिट side transfer होगा तो एप्रोपेशन में लिखा भी कहां जाएगा credit side लिखा जाएगा टूपी एंडल एप्रोप्रेशन अकाउंट तो किसके लिए हम इसको क्रेडिट कर रहे हैं सर हम इसको क्रेडिट कर रहे है profit मेरे दिमाख में अब प्रोफिट एंड लोस के लिए तो पहली एंट्री बनेगी हमारी प्रोपेशन अकाउंट और कितने का प्रोफिट दे रखा है कोशन में एक लाग तो पहली जर्नल एंट्री पहला अब और रहे हैं कैऊरो डूसरी ज्यनल एंट्री में Сब्कॉमम 맞아 ंग तो इसी तारिक में 31 में हम अपना सोचना है वरना माभू बन जाएगा उसमें यह सोचना है है capital fixed है यह fluctuating है तो देखो ज़रा जल्दी से देखो capital fix है fluctuating सर कुछ नहीं बताया केवल यह लिखा हुआ है कि उन लोगों ने capital लगाई है इतना लिखा हुआ है कि उन लोगों की capital तीन लाग की और चार लाग की यह बागी कुछ नहीं बोल रहा question is silent तो बेटा जी आपको बोला तो जब question silent होगा तो हम क्या माल लेंगे fluctuating यानि कि entry बन जाएंगी हमारी fluctuating वाली तू क्यों हमें परिशान कर रहा है तो entry बनेंगी fluctuating वाली fluctuating वाली क्या entry होती है फिर से सब पहले सोचेंगे interest on capital से capital बढ़ेगी घटेगी अगर बढ़ेगी तो जनरल एंट्री में capital का नाम credit side आएगा घटेगी तो debit side आएगा तो interest on capital से तो capital बढ़ जाएगी इसका जबूर आपको 100% देखने में मिलता है जनरल एंट्री में फिक्स और capital वाला एक सेट में fix किसी में fluctuating किसी में fix किसी में fluctuating ऐसे cbs सी पूछ लेता है तो कितना interest on capital आया था इसका 30,000 इसका 40,000 और टोटल कितना है तो बिटा जी 70,000 का हमारा interest on capital आया था तो हमने entry बना दी interest on capital account debit to A's capital to B's capital सर अभी आपने जनरल एंट्री पांटनर्स के हिसाब से तो बना दी capital के हिसाब से पी एंडल एप्रोबेशन के हिसाब से भी तो लिके जाते है debit side तो इसका मतलग पी एंडल एप्रोबेशन जर्नल एंट्री में कहां जाएगा पी एंडल एप्रोबेशन account debit what to interest on capital account कितने हजार से बेटा जी 70,000 एंड 70,000 सर हमें ऐसी बना बेटा जी comment करके बता दीजिए हमें जल्दी से बेटा जी तो चलिए वेटा जी यह कुछ questions हैं आपके लिए आपको यह question करके इनका answer आपको comment में mention करना है तो आपको comment करने हैं अपने answer की इन सभी question के answer क्या होंगे बहुत धंग से कीजिएगा मामू ना बन जाइएगा क्योंकि कुछ question में आपको थोड़ा सा focus करना है तो कल की class में हम आपसे फर्दर बात करेंगे interest on capital के जो बाकी case दे रखे हैं उनके बारे में end profit के लेकर interest on capital में हमें कुछ ध्यान रखना है या कुछ ध्यान नहीं रखना है इसके बारे में आपसे चर्चा होगी तो चलिए मिलते हैं कल की class में तब तक इन question को solve कीजिए पूरी वीडियो देखते रहा करें चैनल को subscribe करना ना भूलें अभी मैं चैनल के analytics में जाकर देख रहा था लगबख 60-70% वीडियो वोच करते हैं और subscribe नहीं करते हैं तो बेटा जी subscribe कर दिया करें इसका कोई पैसा नहीं लगता यह बिल्कुल free of cost है वीडियो को like करें और आपको पसंद आए तो like करें पसंद नाए तो dislike करें जरूर करें चाहे like करें चाहे dislike करें और subscribe करके bell icon को press जरूर करें क्योंकि अगर आप like करना चाते हैं तो आपको पुदा चल जायेगा वीडियो आ गई यह आप like कर दीजिएगा और अगर आप बेल आए कन को further own रखते हैं और आको पुदा चल जाता है वीडियो आगई है औ आपको dislike ही करना है तो आप लाइक करें, dislike करें जरूरूर। आपको करना जरूर है चाहें, like करें, dislike करें, subscribe करके रखें, कुछ भी करें, विटा जी, करते जरूर रहें। तो देखते रहिए हमारा चैनल और पढ़ते रहिए इस ताबर तोड़ बैच में पूरे साल आपको वीडियो मिलती रहेंगी चलिए मिलते हैं अगली क्लास में अगली इंटरस्वन कैपितल की वीडियो के साथ